नमस्कार साथियों, आज हम बात करने वाले हैं money view personal loan के ऊपर। दोस्तों, money view एप्लीकेशन में जिन जिन भाइयों ने लोन लिया है और उस लोन को रीपेमेंट कर दिया है, लेकिन फिर भी उनको नया लोन ऑफर्स नहीं मिल रहा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं कि money view एप्लीकेशन में जब हम लोन लेते हैं और उस लोन को क्लोज कर देते हैं तो इंस्टेंटली नया लोन offer क्यों नहीं दिया जाता है, इसके पीछे रीजन क्या है, आखिर इसका जो समाधान है वो कैसे होगा। तो वीडियो आप कंप्लीट देखा है, मैं इस वीडियो में जो जानकारी बताऊंगा बिल्कुल सही होगी और अगर आप नियम फॉलो करोगे तो 99% आपकी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व होगी। सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि money view का जो भी हम लोन लेते हैं उस लोन के ऊपर हमको टॉप अप लोन भी दिया जाता है। कब दिया जाता है? देखो, जैसे मान के चलो मैंने एग्जाम्पल के तौर पे पंद्रह हजार रुपये का लोन लिया, ठीक है जी, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ, जिसकी ईएमआई है मेरे भाई बारह मंथ की। अब मैं इस लोन में से तकरीबन आधे से ज़्यादा ईएमआई पे कर दूंगा तो उसके बाद में money view की तरफ से मुझे टॉप अप लोन का offer दे दिया जाएगा। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट offer मिल ही जाएगा, किसी किसी यूजर्स को नहीं भी मिलता है। वो डिपेंड करेगा कि आपका एरिया कौन सा है और वहाँ पर money view किस प्रकार से काम कर रही है, ठीक है। तो देखो, जिनको टॉप अप लोन मिल जाता है वो इंस्टेंटली टॉप अप लोन लेकर के आप लोन को आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अगर जिनको टॉप अप लोन नहीं मिलता है वो अपने लोन को धीरे धीरे करके जो है रीपेमेंट करके क्लोज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अगर आप धीरे धीरे करके मतलब ईएमआई ईएमआई भर भर के आपने अपने लोन को क्लोज किया तो आपको 99%, एक परसेंट नहीं, 99% आपको नया offer देखने को मिल जाएगा। लेकिन बात यहां पर आती है कि कई लोग क्या करते हैं कि जैसे मान के चलो पंद्रह हजार रुपए का लोन मिला बारह महीने के लिए, अब उन्होंने आधी ईएमआई पे कर दी। आधी ईएमआई पे करने के बाद उनके मन में ख्याल आया कि मैं इस लोन को पूरा फुल पेमेंट कर दूं एंड इसके बाद इससे बड़ा लोन अमाउंट ले लूं, ठीक है। तो कई लोग क्या करते हैं कि आधा लोन ईएमआई भरने के बाद उस लोन को foreclosure कर देते हैं, मतलब कि पूरा ही क्लोज कर देते हैं। और जैसे ही वो क्लोज करते हैं मेरे भाई, आपको नया offer नहीं देखने को मिलता है, फिर आपको वेट करना पड़ जाता है, ठीक है। अब ऐसी कंडीशन में कंपनी वाले को आप बोलते भैया ये हुआ कैसे, मैंने तो आपको पूरा पैसा दे दिया, फिर भी आपने मुझे नया लोन offer क्यों नहीं दिया। तो देखो, मैं आपको बता दूं कि money view जो एप्लीकेशन है, money view एप्लीकेशन वो आपको लोन दिलवाती है आरबीआई रजिस्टर्ड कंपनियों से, ठीक है। अब इसमें खुद से NBFC registered RBI registered company money view नहीं है, ठीक है। moneyview अगर खुद से आरबीआई रजिस्टर्ड एप्लीकेशन होता तो आपको इंस्टेंटली लोन प्रोवाइड करवा देता, समझ गए। लेकिन ये क्या करती है, आपके डॉक्यूमेंट को लेकर के अपने लेंडिंग पार्टनर को देती है, जो भी इनके लेंडिंग पार्टनर है money view के, उनको देती है। उनकी तरफ से जो लोन offer दिया जाता है वो, वो लोन आपको दिया जाता है। तो अब होता क्या है कि आप इंस्टेंटली अपने लोन को, जैसे मान के चलो आपने आधा ये में भर दिया और लोन क्लोज कर दिया, ठीक है, तो लोन क्लोज जैसे आप करोगे तो इंस्टेंटली आपको offer नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि जब आपने लोन क्लोज किया है तो money view के सिस्टम पर तो वो लोन क्लोज हो गया, लेकिन money view को आपका डेटा उठा करके लेंडिंग पार्टनर को दिखाना होगा कि भैया ये पैसा पूरा मेरे पास आ गया, अब आप इसका पैसा जो है रख करके इसका क्लोज कर दो अमाउंट लोन, ठीक है। तो जब लेंडिंग पार्टनर के पास आपका पैसा पहुंचेगा, लेंडिंग पार्टनर आपके लोन को क्लोज करेगा, उसके बाद लेंडिंग पार्टनर डिसाइड करेगा आपका लेंडिंग पार्टनर कि अब इसको कितना लोन देना है, ठीक है, और जितना लोन लेंडिंग पार्टनर पास करेगा वो money view आपको दे देगा। तो इसमें दोस्तों जो टाइमिंग लगता है नया लोन लेने में वो तकरीबन 1 से 1.5 महीने का लग जाता है, समझ गए। अगर आप नया लोन ले रहे हो पुराने लोन को foreclosure करके, तो आपको फिर 1 से 1.5 महीने तक का वेट करना पड़ सकता है। और इसमें आपका सिविल स्कोर बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। अगर आपका सिविल स्कोर डाउन हो जाएगा तो हो सकता है 2-3 महीने भी वेट करना पड़े। अगर आपका सिविल स्कोर बाकायदा सही है तो 1 से 1.5 महीने में आपको नया offer दे दिया जाता है। लेकिन इसी को चलते ही जब ये प्रॉब्लम हो रही है तभी तो money view आपको बीच में टॉप अप लोन का offer खोल देती है कि भाई पूरा क्लोज मत करो लोन को, और अगर आपको जरूरत हो तो ये टॉप अप लोन हम दे रहे हैं, इसको ले लो और लोन को कंटिन्यू आगे बढ़ा दो, ठीक है। लेकिन बंदे क्या करते हैं, वो foreclosure कर देते हैं, उसके बाद में फिर बोलते हैं कि offer नहीं मिला। भैया 99% offer मिलेगा, लेकिन वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से मुझे यही बताना था कि जो भाई foreclosure करते हैं पैसा और उनको इंस्टेंटली अमाउंट नहीं मिलता है जो है लोन का, तो भाई आप वेट करो 1 से 1.5 महीने का, आपको 100% offer आएगा और आप उस offer का लाभ भी ले पाएंगे, ठीक है। वीडियो बस इतना ही रहेगा। वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में लेकर जरूर पूछें, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।